हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं Gourav Kabra. एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज एक इंटरेस्टिंग वीडियो से शुरुआत करें एक इंटरेस्टिंग प्लेलिस्ट की। जी हाँ, पूरा सुनिएगा कि क्या हम करने जा रहे हैं, because ये बहुत ही मतलब की चीज आपके लिए। First of all, this is a new, और I would say a start to a new playlist. और ये प्लेलिस्ट हम बना रहे हैं CMA final paper number 14 SFM के लिए। अगर आप इस पेपर को तैयार कर रहे हैं, आपका एग्जामिनेशन कभी भी हो, आपके लिए ये प्लेलिस्ट एक वरदान के तौर पे आपके सामने आ रहा है। क्यों सर, इस प्लेलिस्ट में क्या करने वाले हो? इस प्लेलिस्ट में हम एक एक करके काफी सारे वीडियोस बनाएंगे जिसमें हम SFM के सब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट्स को आपके सामने रखेंगे। अब हर एक वीडियो कोई एक टॉपिक को या फिर कुछ टॉपिक्स को मिला करके कुछ एक कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर मैं चर्चा कर रहा होगा। ये हमारे जो क्लासेस हैं उससे अलग हैं, इन द सेंस क्लासेस अगर आपने एनरोल कर भी रखी है कहीं पे भी, रिगार्डलेस ऑफ हमारे यहाँ किया या कहीं पे भी किया, मुझे ऐसा लगता है कि CMA Final के बच्चों का कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा हिला हुआ है। एंड आपकी कोई गलती भी नहीं है, आप इंटरमीडिएट लेवल से ही आपके कॉन्सेप्ट्स में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दाव पेच गलत होते जा रहा है। एंड इस वजह से आपके CMA Final में SFM लेवल पे आ जाने के बाद में भी कॉन्सेप्ट्स आपके लिए एकदम, मैं कहूँगा, परफेक्ट नहीं है। एंड इसीलिए हम शुरुआत कर रहे हैं इस प्लेलिस्ट की, जो कि ऑब्वियसली यूट्यूब पे है and you can watch each and every concept if you want to. आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तब तो आपके लिए ये जन्नत है, क्योंकि आप यहाँ पे हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत ही आराम से सुकून से समझेंगे। आप सभी जानते हैं कि भाई मैं फाइनेंस में एक्सपर्टीज रखता हूं, तो ये वो प्लेलिस्ट है जिसमें मैं भी अपना शक्ति प्रदर्शन करूंगा। यानी I will tell you exactly कि भाई मैं कितना जानता हूं SFM सब्जेक्ट के बारे में या फिर किसी भी एक कॉन्सेप्ट के बारे में, and I will try to give my real best. Sir ये रियल बेस्ट आपने अपने लेक्चर्स में भी दिया होगा क्या? नहीं, नहीं दिया होगा। क्यों? उसका कारण है, इस प्लेलिस्ट में मैं बहुत ही इलेबोरेटेड अंदाज में हर एक चीज को टच करते हुए कॉन्सेप्ट्स को स्लोली स्लोली आपको समझाऊंगा। अगर आपके पास समय है और आमतौर पे किसी कॉन्सेप्ट में आप अटके हो तो आपके पास समय है क्योंकि आप उस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना चाहते हो, तो आप एक दो दस वीडियो तो आराम से देख सकते हो। But when it comes to your CMA final syllabus, तो यार SFM के पेपर में इंस्टीट्यूट ने कॉन्सेप्ट्स तो बहुत इंट्रोड्यूस कर दिए, बट सही मायने में उन कॉन्सेप्ट्स को ना टेस्ट किया जाता है और सही मायने में उन कॉन्सेप्ट्स को ना उतना ज्यादा डिटेल में पढ़ाने की जरूरत है। बट फिर भी इस तरह के कॉन्सेप्ट्स डालने क्यों जरूरी है? क्योंकि मैं चाहता हूं हर एक स्टूडेंट एक क्यूरियोसिटी के साथ में इस सब्जेक्ट को पढ़े। आपके लिए मैंने भी अपना जो कोर्स बना रखा है SFM का, आपने एनरोल भी कर रखा होगा और आपके दोस्तों ने भी किया होगा या फिर और भी अन्य लोग हैं जो उस कोर्स को एनरोल करना चाहते हैं। That's a separate game, वो तो करना ही है अगर आपको फाइनल्स की तैयारी करनी है, that's a separate thing.
आपने कहीं पे भी क्लासेस ली एक अलग चीज है, बट यहाँ पे हम उसके कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करेंगे और उन कॉन्सेप्ट्स को ऑब्वियसली उस हिसाब से डिस्कस करेंगे कि CMA Final में वो हमारे बहुत काम आए, बट इन ट्रू सेंस ये प्लेलिस्ट एक ऑप्शनल प्लेलिस्ट के तौर पे आपके काम आएगी, क्योंकि यहाँ पे जो हम चीजों को डिस्कस कर रहे हैं उन चीजों को समझना जरूरी है। मे बी अगर आप कभी फाइनेंस डोमेन में कहीं इंटरव्यू दें, कोई जॉब लेने जाएं, ये सारे डिटेल्स आपके काम आएंगे, सारे कॉन्सेप्ट्स काम आएंगे। बट एग्जामिनेशन के पर्पस में ये कहूंगा कि हम थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे, थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे, जितना हमें जानकारी होना चाहिए उससे थोड़ा और ज्यादा जानेंगे यहाँ पे इस पूरे प्लेलिस्ट में, ताकि ये प्लेलिस्ट एक कमाल की प्लेलिस्ट बने। आगे जाकर के ये बना तो मैं CMA Final के लिए रहा हूं, बट फाइनेंस पढ़ते हुए किसी भी स्टूडेंट को अगर कोई भी कॉन्सेप्ट में दिक्कत आए वो इस प्लेलिस्ट को देख सकेगा। आज तो मैं CMA Final बोल बोल करके आपको बता रहा हूं कि भाई आपके लिए मैं बना रहा हूं, because पढ़ाता हूं मैं, तो जाहिर सी बात है it's a value added service जो मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को देना चाहता हूं। बट गोइंग फॉरवर्ड आप इस प्लेलिस्ट पे हर एक वीडियो में देखेंगे कि कॉन्सेप्ट्स को कितना आराम से मंजा गया है और कितना आराम से उसको समझाया गया है। ये आपके फाइनेंस की पकड़ को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगा, जो कि मुझे अदरवाइज लगता है कि शायद मिसिंग हो सकता है। तो ये एक छोटा सा अटेम्प्ट है जिसमें बहुत सारे घंटे लगेंगे मेरे, लेकिन मैं ट्राई करूंगा कि उस तरह से हर चीज को समझाया जाए जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा इजी लगे और डीप रूटेड भी लगे, यानी आपको चीजें समझ में आए। क्लियर? शुरुआत करते हैं with our first concept class, जो कि होने वाला है about three methods which are NPV, PI and IRR method. Sir क्या बात कर रहे हो, इन मेथड्स को आप अभी फाइनल में सिखाओगे? ये तो इंटरमीडिएट से हम लोग पढ़ करके आ रहे हैं। हाँ मुझे पता आप पढ़ करके आ रहे हो, लेकिन इन कॉन्सेप्ट्स में अभी भी मुझे लगता है कहीं फ्लेवर मिसिंग है, कहीं ना कहीं आप और बेहतर कर सकते हो। तो कैसे होगा ये सब, आइए समझते हैं। सबसे पहले हम यार एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट्स को खोलेंगे। तो सबसे पहला जो हमारे सामने मेथड है वो है एनपीवी मेथड। हम सबको पता है कि ये तीनों मेथड्स जिसकी हम बात कर रहे हैं, एनपीवी मेथड हो, पीआई मेथड हो या फिर आईआरआर मेथड हो, ये तीनों ही मेथड्स कैपिटल Budgeting चैप्टर से हैं। और इन तीनों मेथड्स के थ्रू हमारा ऑब्जेक्टिव एक ही होता है कि किसी भी प्रोजेक्ट में किसी भी इन्वेस्टमेंट करते वक्त, हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते वक्त हम उस प्रोजेक्ट को हाँ बोले या ना बोले। ये तीनों ही मेथड्स हमें हाँ या ना बोलना है, उसके लिए अपने को गाइडेंस देते हैं। इन्हें हम कैपिटल Budgeting टेक्निक्स कहते हैं। और तीनों मेथड्स को अलग-अलग ढंग से हम पढ़ते हैं और तीनों में हो सकता है अलग-अलग डिसीजंस भी आए। तीनों मेथड्स इंपॉर्टेंट है, तीनों के एप्लीकेशन अपनी अपनी दुनिया में जरूरी हैं, तो इसीलिए इन तीनों मेथड्स को हम सीखेंगे। हाँ मैं जानता हूं कि एनपीवी जिसे हम नेट प्रेजेंट वैल्यू कहते हैं, उसको लेकर के एक दीवानगी अलग है, सबको ऐसा लगता है यही मेथड सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है, ऐसा ना। तो आइए इस मेथड की भी जो लिमिटेशंस है वो भी आपके सामने रखूंगा। एट द सेम टाइम मैं बताऊंगा कि कैसे एनपीवी से बेटर आईआरआर हो सकता है या फिर एनपीवी से बेटर दूसरे कोई मेथड्स होते हैं, उन सब पे चर्चा करेंगे इसी पूरे कॉन्सेप्ट वीडियो सीरीज में। तो अगर आप कॉन्सेप्ट बिल्टअप करना चाहते हैं बने रहिए।
शुरुआत करते हैं with number one which is NPV. NPV की बात करें तो यार ये एक टेक्निक है, हमें पता है कैपिटल Budgeting टेक्निक है। इस टेक्निक की सबसे अच्छी बात यह है कि ये एब्सोल्यूट बेसिस पे ये बता देता आपको कि शेयर होल्डर की वेल्थ कितने रुपए से बढ़ेगी। अब ये कैसे होता है, बहुत सिंपल है। आपने किसी प्रोजेक्ट का एनपीवी कैलकुलेट किया और एनपीवी आ रहा है मान लो टेन थाउजेंड रुपीज। कई बच्चे अभी सोच रहे हैं एनपीवी क्या होता है, अरे सुनो सुनो, एनपीवी ग्राउंड लेवल पे भी मैं समझा रहा हूं, रुक जाओ, लेकिन उससे पहले एक बार बेसिक मैं अजम्पशन ले रहा हूं कि एनपीवी आपको पता है एनपीवी क्या होता है, क्यों फाइनल लेवल के लिए डिस्कस कर रहा हूं मैं। इंटर होता तो मैं और स्लो स्लो चलता, फाइनल लेवल है तो इतना मुझे पता है एनपीवी का आइडिया आपको, ठीक है ना। तो एक बार फिर से रिकॉल करते हैं कि एनपीवी मेथड क्या होता है। एनपीवी मेथड में आप एनपीवी कैलकुलेट करोगे, एनपीवी पॉजिटिव आती है तो आप एक्सेप्ट कर लेते हो प्रोजेक्ट को, ये एक बेसिक ज्ञान है, करेक्ट। अब वो एनपीवी जब आपकी पॉजिटिव आ जा रही है तो आपको एग्जैक्टली पता चल जाता है कि शेयर होल्डर की वेल्थ कितने से बढ़ेगी, यानी शेयर होल्डरों को कितने रुपए से फायदा हो रहा है। मान लो एनपीवी आया टेन लाख पॉजिटिव, तो इसका मतलब यही होता है कि आपके कंपनी की वैल्यू दस लाख रुपए से बढ़ने वाली है और वो दस लाख रुपए की वैल्यू एंजॉय करेंगे आपके शेयर होल्डर्स। तो ऐसे में आपका, क्योंकि ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, तो एनपीवी एक सही मेथड है जो कि सीधा-सीधा बता देता है कि शेयर होल्डर को कितने का फायदा होने वाला है। That is so great about this method, ठीक है। एनपीवी भैया कैलकुलेट कैसे होती है, अब एक बार वापस वो भी बता दो। तो देखो एनपीवी कैलकुलेट होती है कैश इनफ्लोज और कैश आउटफ्लोज को स्टडी करने से। आमतौर पे यार कोई भी प्रोजेक्ट को आप एक्सेप्ट करोगे या रिजेक्ट करोगे, आप यही तो दो चीजें देखोगे, मेरा कितना रुपया लगेगा वर्सेस कितना रुपया आएगा। जितना रुपया लगा जितना रुपया आया, कंडीशन यही है कि आने वाला रुपया ज्यादा होना चाहिए, जाने वाला रुपया कम होना चाहिए। एकदम सिंपल गणित बैठाते हैं। अगर मान लो आप अभी किसी प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहते हो, उस प्रोजेक्ट में आपके पांच सौ रुपए इन्वेस्ट होंगे और रिटर्न में आपको छह सौ रुपए मिलेंगे, तो आप कहेंगे वाह जी ये तो अच्छी डील है, हम पांच सौ रुपए देंगे और हमको रिटर्न में कितने मिलेंगे, छह सौ रुपए मिलेंगे। तो if your inflow is greater than your outflow, ध्यान से सुनना, अगर आपके इनफ्लोज आपके आउटफ्लो से ज्यादा हो जाते हैं तो छह सौ माइनस पांच सौ आप जब करेंगे, सिक्स हंड्रेड माइनस फाइव हंड्रेड, तो आपका रिजल्ट आएगा हंड्रेड, यानी आपकी वेल्थ सौ रुपए से बढ़ रही है। एकदम सिंपल एग्जांपल ले रहा हूं मैं। आप पांच सौ रुपए लगा रहे हैं, छह सौ रुपए रिटर्न मिल रहे हैं, सौ रुपए बच रहे हैं ना, तो वो सौ रुपए आपके जेब में जा रहे हैं, आपकी वेल्थ को बढ़ा रहे हैं। जाहिर सी बात है क्योंकि ये नंबर जीरो से बड़ा है तो आप कहेंगे भाई I will accept this project, I will accept this project. But here are few things that you have to consider. Number one, यहां पे इनफ्लोज और आउटफ्लोज के बीच में ये पीवी पीवी क्या आ गया ये समझना है। तो देखो सबसे पहले आप एक बात समझो, कोई भी प्रोजेक्ट में ऐसा नहीं होता है कि आप पैसे लगा रहे हो वो भी आज ही लगा रहे हो और पैसे जो मिलने हैं वो भी आज ही मिलने हैं। ऐसे कौन से प्रोजेक्ट होते हैं भैया? हम जब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आज पैसे लगाते हैं और पैसे मिलते हैं कोई एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद, दस साल बाद, बीस साल बाद।
तो इनफ्लो और आउटफ्लो की टाइमिंग सेम नहीं होती। अगर इनफ्लो और आउटफ्लो की टाइमिंग सेम नहीं होती तो जाहिर सी बात आप इनफ्लो और आउटफ्लो को कंपेयर नहीं कर सकते। Courtesy time value of money. Time value of money ये कहता है कि अगर आपका पैसा अलग-अलग टाइमलाइन पे खड़ा है तो फिर उसकी वैल्यू भी अलग-अलग हो जाएगी। ऐसे में अगर आपका इनफ्लो आज से 20 साल बाद है और आउटफ्लो आज है, आप इन दोनों को कंपेयर करने की हिम्मत भी मत करना, क्योंकि ये दोनों की टाइम वैल्यू अलग आने वाली है। तो भैया उपाय क्या है? उपाय ये है कि इन दोनों ही अमाउंट्स को आप आज के दिन वैल्यू करो, जिसे हम कहते हैं प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू करने से इन दोनों की वैल्यू को हम आज के दिन की वैल्यू में कन्वर्ट कर लेंगे। अगर दोनों वैल्यूज आज के दिन हमें पता चल जाए उसकी वैल्यू क्या है, तो कंपैरिजन इजी है करना। आप खुद सोचिए, आपके इनफ्लोज आगे के कुछ सालों में है, आउटफ्लो आज है, आपको डिसीजन भी आज ही लेना है, तो बेस्ट है ना आप अपने इनफ्लोज को प्रेजेंट वैल्यू करके आज ले आइए, उसको इनिशियल इन्वेस्टमेंट से कंपेयर कीजिए। अगर फिर भी आपका प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लोज आपके आउटफ्लोज से ज्यादा हो, एक्सेप्ट द प्रोजेक्ट। भैया इसको फ्यूचर वैल्यू भी तो कर सकते हैं, प्रेजेंट वैल्यू क्यों कर रहे हैं? प्रेजेंट वैल्यू इसलिए कर रहे हैं क्योंकि डिसीजन आज लेना है, हमको डिसीजन फ्यूचर में नहीं लेना, हमको डिसीजन लेना है आज। तो हमको एनपीवी कब कंप्यूट करनी है? आज। इसीलिए इनफ्लो का भी क्या करेंगे, पीवी, और आउटफ्लो अगर आगे कभी और भी लग रहे हैं पैसे तो उसका भी पीवी कीजिएगा, नहीं तो आमतौर पे इनिशियल इन्वेस्टमेंट से आपका काम हो जाता है। सो एनपीवी का जो फॉर्मूला है वो है PV of inflows minus PV of outflows या फिर इनिशियल इन्वेस्टमेंट। और ये फॉर्मूला ऐसा क्यों दिखता है, उसका एकदम बेसिक ज्ञान यही है कि भाई कोई भी काम करते वक्त आप इनफ्लो और आउटफ्लो को कंपेयर करते हैं और चाहते हैं कि इनफ्लो आउटफ्लो से ज्यादा हो, लेकिन इन दोनों को कंपेयर नहीं किया जा सकता अगर दोनों अलग-अलग टाइमलाइन पे हैं। तो ऐसे में दोनों की प्रेजेंट वैल्यू करना जरूरी है, आज के दिन इसकी वैल्यू निकालना जरूरी है, इन दोनों को नेट करना यानी कि इनफ्लो की पीवी माइनस आउटफ्लो की पीवी करना जरूरी है। और अगर वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ जाए या जीरो भी आए तो भी आपको प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना जरूरी है। अब आप जाहिर सी बात, बात ये क्वेश्चन करेंगे कि एनपीवी जीरो आएगा तो भी प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना, ये बात नहीं समझ में आई, मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ पे पहला आपको मैं बता दूं कि भैया ये पीवी करने के लिए there is a concept known as required rate of return. अब ये समझिएगा, आप अपने इनफ्लोज की पीवी करने जाएं या फिर आउटफ्लोज की पीवी करने जाएं, जिसकी भी पीवी करेंगे, पीवी करने के लिए फॉर्मूला होता है PV is equal to future value divided by one plus I to the power N. So you will need an interest rate here. वो इंटरेस्ट रेट होता है आपके लिए आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, अगर मान लो मेरे को कोई आए और बोले कि आप सर हमारे ना म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दो, मैं बोला बहुत बढ़िया करेंगे। तो वो पूछेगा सर म्यूचुअल फंड में आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या है, तो मैं बोलूंगा पंद्रह परसेंट।
ऐसा क्यों सर? अरे भाई म्यूचुअल फंड में आमतौर पे पंद्रह परसेंट मिलता है ना, तो मेरे को पंद्रह परसेंट रिटर्न मांगता है। तो जैसे ही मैंने अपनी रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न दस दी यानी बता दी, वैसे ही आप इसको as a discount rate use कर सकते हैं। सो डिस्काउंट रेट आमतौर पे कंपनियों के लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी हो सकता है, या फिर it can also be the required rate of return. ये दोनों जो भी दिया हुआ रहेगा आप वो यूज कर सकते हैं। सो ये यूज करना जरूरी है in order to calculate the present value of inflows and outflows. अब क्या करना है, इन दोनों को कंपेयर करना है और डिसीजन लेना है। तो डिसीजन लेने के लिए भैया रूल एकदम सिंपल है, अगर एनपीवी ग्रेटर देन जीरो या फिर जीरो भी है तो आप इसे एक्सेप्ट करेंगे, और अगर ये एनपीवी लेस देन जीरो है तो आप जाहिर सी बात है इसे रिजेक्ट करेंगे। भैया ये रूल तो पता था, लेकिन ये जीरो वाला थ्योरी नहीं मालूम, ये जीरो वाला थ्योरी बताओ। तो भाई बहुत सिंपल है, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, गौर करना, ठीक है। अगर मान लो आप एक बैंक में जाएं, बैंक में आज दस हजार रुपए जमा करें और बैंक वाले को बोले देखो भाई मेरे को आठ परसेंट रुपया चाहिए। कितना परसेंट चाहिए? आठ परसेंट रुपया चाहिए। तो उस हिसाब से आप एक ऐसी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं बैंक में जो बैंक आपको आठ परसेंट की रेट से सच में कमाई दे दे। बैंक वाले ने आपको कहा कि सर हमारे पास एक स्कीम है, उस स्कीम में आप दस हजार रुपए आज लगा दीजिए, आपको रिटर्न में हम दस हजार आठ सौ रुपए दे देंगे एक साल बाद। आपने कहा अच्छा, बोला हाँ एकदम मिल जाएगा आपको, आप आज दस हजार रुपए लगा दीजिए, हम आपको एक साल बाद दस हजार आठ सौ रुपए दे देंगे। आपने बोला रुको रुको रुको, मेरे को सिखाया गया कि एनपीवी कैलकुलेट करनी चाहिए, और आपने एनपीवी कैलकुलेट करी। एनपीवी के लिए दस हजार आठ सौ जो है वो एक फ्यूचर वैल्यू है ना, और वो भी इनफ्लो का है, तो आप उसको डिवाइड करेंगे वन पॉइंट जीरो एट से, which is your interest rate, power में वन होगा क्योंकि एक साल का ही बात है, तो आपका रिजल्ट आ रहा है दस हजार, यानी आपका पीवी ऑफ इनफ्लो आ रहा है दस हजार और आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी कितना है दस हजार। फिर से समझो सिचुएशन, आपने दस हजार रुपए एफडी में डालने का सोचा है और बैंक वाला बोल भी रहा है कि एक साल बाद सर ये हो जाएगा दस हजार आठ सौ रुपए। आपने बोला रुको, एफडी करने से पहले मैं एक बार एनपीवी कैलकुलेट करना चाहता हूं, और आपने कैलकुलेशन किया, दस हजार आठ सौ एक फ्यूचर वैल्यू है और वो भी इनफ्लो की है, तो हम उसको आज प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे। फॉर्मूला होता है future value divided by one plus I to the power N. यहाँ पे फ्यूचर वैल्यू है दस हजार आठ सौ, आई की वैल्यू है जीरो पॉइंट जीरो एट यानी आठ परसेंट और एन की वैल्यू है वन क्योंकि एक साल बाद की बात है। आपने प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो किया, आया दस हजार रुपए, इससे माइनस किया initial investment which is also ten thousand rupees जो हम आज बैंक में जमा करेंगे। नेट रिजल्ट देखा तो एनपीवी आ गया भैया जीरो, क्योंकि दस हजार जो कि पीवी ऑफ इनफ्लो है उसमें से अगर कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो कि दस हजार रुपए ही है माइनस करेंगे तो जीरो आ जाता है। क्योंकि ये जीरो आ गया तो आप नाराज हो गए, आप बोले नहीं नहीं हम तो नहीं करेंगे। बैंक वाला ना चमक जाएगा, बोला क्या आदमी है ये, इसकी गणित कहाँ है, ये कैसे सोचता है।
आप बैंक के पास गए, बोले मेरे को आठ परसेंट रेट ऑफ रिटर्न चाहिए, ठीक है, और बैंक वाला आपको आठ परसेंट रेट ऑफ रिटर्न एक्चुअल में बना के दे भी रहा है। अब आप कह रहे हो नहीं मेरे को नहीं चलेगा। तो देखो अगर आप यहां बोलते हो आपको नहीं चलेगा तो आपको इसका सारा सारा टाइमलाइन समझ में आना चाहिए कि चलेगा नहीं चलेगा क्या है, एक्सेप्ट क्यों होना चाहिए, रिजेक्ट क्यों होना चाहिए, सब समझ में आना चाहिए। तो देखो आपको इसका कंडीशन समझाता हूं। कंडीशन ये होता है कि आप कोई भी बुक खोलोगे तो उसमें यही लिखा रहेगा, एक्सेप्ट भी कर सकते हो रिजेक्ट भी कर सकते हो। मैंने यहाँ एक्सेप्ट क्यों लिखा पता है? क्योंकि अधिकतर जगह अगर आप कोई भी टीचर से भी पूछोगे या फिर कहीं पे भी इसके बारे में पढ़ोगे तो या तो लिखा रहेगा एक्सेप्ट या रिजेक्ट, या फिर कुछ टीचर्स आपको रिजेक्ट भी पढ़ाएंगे, एक्सेप्ट कोई नहीं पढ़ाएगा। मैं आपको बोलता हूं एक्सेप्ट करना चाहिए। क्यों करना चाहिए समझिए। अगर मान लो मैं पंद्रह परसेंट के रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न के साथ बैठा हूं, मेरे पास एक म्यूचुअल फंड वाला आया एक पर्टिकुलर स्कीम लेकर के, बोला आप इन्वेस्ट कर दो आपको बारह परसेंट रिटर्न मिलेगा। मैं बोला मैं नहीं करता। क्यों? क्योंकि पंद्रह परसेंट मुझे चाहिए, तुम मुझे बारह परसेंट दोगे मेरा उससे कुछ होना नहीं है। फिर दूसरे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने गए तो उसमें चौदह परसेंट रिटर्न मिल रहा है, पंद्रह नहीं मिल रहा। फिर मुझे एक लास्ट ऑप्शन मिला जहां पे मुझे एग्जैक्ट पंद्रह परसेंट रिटर्न मिल रहा है और मुझे चाहिए भी पंद्रह परसेंट। जाहिर सी बात है उस भी म्यूचुअल फंड का अगर हम पीवी करेंगे तो एनपीवी जीरो ही आएगा, क्योंकि आपकी जो रिक्वायरमेंट है वही आपको रिटर्न अगर मिल रहा है तो एनपीवी जीरो ही आएगा। आप इसे इकोनॉमिक्स की भाषा में नॉर्मल रिटर्न कह सकते हैं। अगर आपको ज्यादा की लालसा है तो उसे हम कहेंगे सुपर नॉर्मल रिटर्न। तो एज अ क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स में भी तो नॉर्मल प्रॉफिट पे आप इक्विलिब्रियम को एस्टैब्लिश करते हो, why not here? This is also economics, this is also finance. अगर आपके पास और कोई ऑल्टरनेटिव्स नहीं बचे तो आपको प्रोजेक्ट को even at NPV is equal to zero पे भी एक्सेप्ट करना चाहिए। Yes, this is very very interesting कि अगर आपके पास और कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, सब आकर के हार मान करके चले गए, जो भी प्रोजेक्ट आता है पंद्रह परसेंट रेट ऑफ रिटर्न कोई ऑफर नहीं कर रहा, सडनली एक लास्ट ऑप्शन आया है जो पंद्रह परसेंट ऑफर कर रहा है, आप क्या अभी भी बोलोगे ना ना मैं तो नहीं करता क्योंकि यहां तो पंद्रह से ज्यादा नहीं है, एनपीवी ग्रेटर देन जीरो नहीं है? अगर आप अभी भी ये बोलोगे तो होना कुछ नहीं है भाई, ये अपॉर्चुनिटी भी हाथ से जाएगी और अब कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। अब कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा पता है? इसका मतलब ये होगा कि आपके हाथ में पैसा पड़ा है जो कि हर दिन आपको खर्चा पड़ रहा है उसका कॉस्ट ऑफ कैपिटल, लेकिन आप उसको पैसे को कहीं इन्वेस्ट ही नहीं करो क्योंकि आप जिद में थे कि नहीं मेरा तो एनपीवी पॉजिटिव नहीं है तो मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। इससे आपका कैपिटल एंगेज्ड नहीं रहेगा एंड नहीं रहेगा तो आपको नुकसान होना ही होना है। So why NPV is equal to zero should also be accepted. Now you have the theory. जाहिर सी बात है रिजेक्शन के लिए वो कंडीशन आ जाएगी कि अगर आपके पास में और ऑल्टरनेटिव्स हैं तो आप चांस ले सकते हैं। ऐसे भी अगर और कोई ऑल्टरनेटिव होगा तो एनपीवी आप कैलकुलेट करके देखोगे, जिसकी भी एनपीवी ज्यादा आएगी उसी में ही जाओगे। पर आइसोलेशन में आप एक्सेप्ट क्यों नहीं करोगे? समझ में आ रही बात? अगर आपके पास एक से ज्यादा ऑल्टरनेटिव होगा तब तो आप ऐसे भी चेक करोगे कि किसकी एनपीवी ज्यादा है। अगर एनपीवी जीरो से ज्यादा किसी की भी आ गई तो हम उसको ही एक्सेप्ट करने वाले हैं। बट अगर हम आइसोलेशन में बात करें और फिर भी कोई मुझे ये कहे कि NPV is equal to zero पे भी हम नखरा कर सकते हैं, हम एक्सेप्ट भी कर सकते हैं और हम रिजेक्ट भी कर सकते हैं, तो I think उनका कॉन्सेप्ट थोड़ा और स्ट्रॉन्ग करने की दरकार है। आइसोलेशन में आपको एक्सेप्ट करना ही चाहिए। अगर आपके पास और कोई प्रोजेक्ट्स नहीं है तो आपको NPV is equal to zero पे भी एक्सेप्ट करना चाहिए प्रोजेक्ट को, ना कि रिजेक्ट करना चाहिए। किताबों में एक्सेप्ट और रिजेक्ट दोनों इसलिए लिखा रहता है क्योंकि आइसोलेशन में बात कर रहे हैं तो आप एक्सेप्ट करेंगे, और अगर और कोई प्रोजेक्ट्स अवेलेबल है और अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है तो आप उसे रिजेक्ट करेंगे। इसलिए बुक्स में लिखा रहता है एक्सेप्ट और रिजेक्ट। बट इसका ट्रू सेंस में क्या मतलब है शायद आज आपको और बेहतर तरह से समझ में आया होगा। हर वो बच्चा जो NPV is equal to zero को थुतकारता था, आप कम से कम थुतकारेगा नहीं, बोलेगा नहीं नहीं इसका भी कुछ मायने है, इसका भी कुछ मतलब है। We'll discuss this more. इसके अलावा भैया एनपीवी का एक बहुत बड़ा लिमिटेशन है। एनपीवी मेथड का एक बहुत बड़ा लिमिटेशन ये है कि ये अज्यूम करता है कि जितने भी अपने इंटरमीडिएट कैश फ्लोज हैं उन सबको हम डिस्काउंट करते हैं या फिर हम री इन्वेस्ट करते हैं, would be the right word, हम री इन्वेस्ट करते हैं at the required rate of return. यानी जो भी आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होगा, जैसे ऊपर वाले एग्जांपल में मैंने रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न पकड़ा अठारह परसेंट, तो पता है ये मेथड क्या अज्यूम करता है? ये मेथड ये अज्यूम करता है कि अगर आपको बीच में कोई भी कैश फ्लो मिला तो उस कैश फ्लो को भी आप री इन्वेस्ट कर दोगे एट एटीन परसेंट। आपकी रिक्वायर्ड रेट कितने हैं? अठारह परसेंट, तो आप री इन्वेस्ट भी कितने पे कर दोगे? अठारह परसेंट पे कर दोगे। आप कहेंगे व्हाट्स रॉन्ग विद दिस? मुझे पता है इस, इस चीज को तो डिस्कस ही नहीं करते, कोई भी क्लास में डिस्कस नहीं करता क्योंकि थियोरेटिकल पॉइंट है। मैं आपको इसकी भी प्रॉब्लम बताऊंगा क्योंकि ये प्रॉब्लम कनेक्टेड है आगे जाकर के कॉन्सेप्ट ऑफ मॉडिफाइड एनपीवी से, तो उसके बारे में हम चर्चा करनी है ना, तो यह भी ढंग से समझो। देखो भाई बहुत सीधी सी बात बताता हूं, ये एक वाइटल अजम्पशन है जो लिया गया है और ये अजम्पशन एक खराब अजम्पशन है। एनपीवी मेथड ये मानता है कि बीच में अगर कोई भी कैश फ्लो आया तो आप उसे री इन्वेस्ट करेंगे, और री इन्वेस्ट भी किस रेट पे करेंगे? जो आपकी रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है। वैसे कुछ मायने में ये सही है अजम्पशन लेना, पर अगर आप इसको फॉलो नहीं कर रहे हैं तो फिर आप फंसेंगे और बहुत बुरे फंसेंगे। कैसे? एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं। सवाल समझते हैं, एकदम सिंपल सवाल लेकर के आया हूं आपके लिए कि मान लो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है दस हजार रुपए का, आपको तीन कैश फ्लोज मिल रहे हैं चार हजार, चार हजार और चार हजार के, ईयर वन, टू और थ्री पे। आपकी डिस्काउंट रेट एट परसेंट है और अगर आप पीवीआईएफए कैलकुलेट करें तो वो आ रहा है टू पॉइंट फाइव सेवन सेवन।
हमको ये देखना है कि इधर एनपीवी कितना आ रहा है और अकॉर्डिंगली हमको इस एक्सेप्ट, इस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है। फिर सेकंड पॉइंट में हम ये देखेंगे कि अगर इंटरमीडिएट कैश फ्लोज को हम री इन्वेस्ट कर ही नहीं है, कर ही नहीं रहे हैं, हम री इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे हैं, तो बताओ कि एनपीवी कैसे गलत रिजल्ट शो कर रहा है। क्या बात बोल रहे हो या, ऐसा तो हमने, हमने कभी कोई एक्सरसाइज ही नहीं किया। मुझे पता आपने नहीं किया, और मुझे ये भी पता है कि ये लिमिटेशन आपके किताब में है। इस लिमिटेशन को थ्योरी पढ़ते वक्त आप खूब चाटे हो, इंटर लेवल पे भी फाइनल लेवल पे भी इसको चाट के जाओगे, बट इसके बारे में कच्छू नहीं मालूम हमको, भैया पता ही नहीं है ये क्या चीज है। तो आज समझो कि ये क्या चीज है, इस री इन्वेस्टमेंट के अजम्पशन में क्यों गड़बड़ है। और इंटरव्यू में ऐसे क्वेश्चंस अगर मैं होता फाइनेंस प्रोफाइल के लिए ले रहा होता, मैं तो पक्के पूछ लेता, और अधिकतर नहीं बता पाएंगे कैंडिडेट्स क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट तो है। आइए देखते हैं। तो रिजल्ट्स भैया बहुत सिंपल है, पहले एनपीवी कंप्यूट कर रहे हैं। एनपीवी के लिए फॉर्मूला होता है PV of inflows minus initial investment. तो भैया पीवी ऑफ इनफ्लो के लिए हमने क्या किया, एनुइटी इंटू पीवीआईएफए किया। एनुइटी है चार हजार रुपए का, पीवीआईएफए है टू पॉइंट फाइव सेवन सेवन। ये सारी एक्सरसाइज हमने CMA Final SFM के लिए बहुत बार करी है, हमें पता है कि कैसे एनपीवी कंप्यूट होती है। जो एकदम से फाइनल में आए हैं वो बोलेंगे इंटर में किया हुआ है, तो किया हुआ तो है आपका। सीए वाले बच्चे भी अगर कोई देख रहे हैं तो आपने भी किया हुआ, आपको पता है कि एनुइटी का पीवी कैसे होता है, ये वही कर रहे हैं हम। फोर थाउजेंड इंटू टू पॉइंट फाइव सेवन सेवन किया, इससे आ जाएगा पीवी ऑफ इनफ्लो, इसमें से माइनस किया initial investment which is ten thousand, result आ रहा है दस हजार तीन सौ आठ माइनस दस हजार, रिजल्ट इज थ्री जीरो एट। भैया आपकी जजमेंट क्या है? मेरी जजमेंट तो यही होगी कि एक्सेप्ट कर दो, एक्सेप्ट कर दो क्योंकि एनपीवी इज ग्रेटर देन जीरो। तीन सौ आठ आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, तो एक्सेप्ट ही करना चाहिए, यही हम जाहिर सी बात है राय देंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि इधर आपने जो एक अजम्पशन लिया, आपको पता भी नहीं चला, लेकिन आपने एक अजम्पशन लिया है कि जो चार चार हजार रुपए आपको बीच बीच में मिल रहे थे ना, टाइमलाइन के साथ बताता हूं, आपने ये अजम्पशन लिया है कि आपको जो चार चार हजार रुपए मिल रहे थे ना, आप उनको वापस री इन्वेस्ट किए हो, कब तक? मैच्योरिटी तक। क्या रेट पे? आठ परसेंट पे। यहां पे भी चार हजार मिल रहा है, इसको भी आपने ये अज्यूम किया है कि आपने इसको री इन्वेस्ट किया है, क्या रेट पे? आठ परसेंट पे किया है। अगर आप ये री इन्वेस्ट ना करें तो, तो फिर कहानी बदलेगी। ये समझाता हूं मैं। री इन्वेस्टमेंट, पहले तो कई बच्चे री इन्वेस्टमेंट नहीं समझेंगे कि ये क्या चीज है, तो लो क्लियर करता हूं। बहुत सिंपल सा हिसाब किताब, आप समझिएगा प्लीज। हाँ, पिछले तीन साल से आपके घर पे आपके मामा जी आ रहे हैं, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल।
पहले साल आए मामा जी आपको चार हजार रुपए देकर के गए, दूसरे साल आए मामा जी आपको चार हजार रुपए देकर गए, तीसरे साल भी आए मामा जी आपको चार हजार रुपए देकर के गए। लेकिन ये दिए कैसे गए उसके ऊपर दो मोड्स हैं। पहला मोड है कैश, यानी लिफाफा बना करके गए, ठीक है, एनवेलोप, और दूसरा है यूपीआई किया उन्होंने। भैया दोनों में डिफरेंस क्या आएगा मैं बताता हूं क्या आएगा। अगर मान लो मामा जी ने लिफाफा दिया और आपने लिफाफा एज इट इज अपने पास में ऐसा का ऐसा सील का सील लिफाफा अपने आ, कोई भी ड्रॉअर वगैरह में डाल करके रखा है। दूसरे साल भी लिफाफा मिला, एज इट इज उसी ड्रॉअर में उसी लिफाफे के ऊपर ही डाला है आपने। और तीसरे साल भी वापस वही चीज हुआ, लिफाफा मिला, वापस लिफाफा ऐसा का ऐसा जचा दिया। आपकी मम्मी ने आपको पूछा कि बेटा तेरे पास कितने रुपए हैं, तो आप बोलेंगे मेरे पास बारह हजार रुपए, और कुछ गलत भी नहीं है इसको बोलने में, क्योंकि आपने हर लिफाफे में चार चार हजार डाले हैं, खोल खोल के दिखा दो, सब में टोटल मिला के बारह हजार रुपए। यानी इधर क्या हो रहा है, इधर आपका कोई री इन्वेस्टमेंट हो ही नहीं रहा, री इन्वेस्टमेंट इज जीरो, चार हजार चार हजार चार हजार। एनपीवी ये नहीं मानता है। एनपीवी आप कंप्यूट करने जाएंगे ना तो वो क्या मानता पता है कि इस चार हजार रुपए को आपने बैंक में डाला होगा और आप इस पे जो भी रेट हो तीन परसेंट चार परसेंट जो भी वो मिल रहा होगा। इस चार हजार को भी आपने डाला होगा बैंक में और जो भी आपकी रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है उस हिसाब से आपको ब्याज मिल रहा होगा। पर भाई यहां तो मिल ही नहीं रहा, यहां तो हमने लिफाफे लेकर के डाल दिया अपने ड्रॉर्स में या फिर मैं अपनी अलमारी में, तो भाई इसमें तो इंटरेस्ट ही नहीं मिल रहा। एग्जैक्टली अगर आप एनपीवी मेथड के हिसाब से सही रिजल्ट चाहते हैं तो एनपीवी के अजम्पशंस का इज्जत रखना होगा, इंटरमीडिएट कैश फ्लोज को री इन्वेस्ट करना होगा, क्योंकि एनपीवी तो अज्यूम करके बैठा है, एनपीवी अज्यूम करके बैठा है तेरे पास पैसा आएगा तू हाथ पे नहीं रखेगा, तू वापस कहां डालेगा, कहीं पे भी जाते हुए कोई रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है। तो इस केस में जो ये अपना एग्जांपल डिस्कस हो रहा है, इस एग्जांपल में भी हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि जो चार हजार रुपए है ना वो री इन्वेस्ट किए जा रहे हैं किस रेट पे, इस आठ परसेंट पे, because eight percent is our required rate of return. पर सच्चाई ये है बी नंबर पॉइंट के हिसाब से कि हमारी री इन्वेस्टमेंट हो ही नहीं रही, so technically there is no reinvestment that is happening. तो मेरा ये कहना है कि आप टाइमलाइन गलत बना रहे हो इतनी देर से। आपने टाइमलाइन क्या बनाई, वन पे चार हजार, टू पे चार हजार और थ्री पे भी चार हजार। मैं कहता हूं इस टाइमलाइन से अभी भी आप काम करके देख लो, अभी भी एनपीवी निकाल करके देख लो, आपका एनपीवी आएगा तीन सौ आठ पॉजिटिव आएगा ना। पर इधर एक अंडरलाइंग अजम्पशन आपने लिया कि आपने री इन्वेस्टमेंट करी है और वो भी आठ परसेंट पे करी है। सत्य क्या है भैया, सत्य यह हमने नहीं करी, नहीं करी तो ये मत बोलो एक साल में आपको चार हजार मिले, दो साल में चार हजार मिले, तीन साल में चार हजार मिले। उल्टा ये सोचो कि आज के दिन भी मेरे पास चार चार और चार टोटल मिला के बारह हजार ही है।
So now here's a thing, आपने दस हजार रुपए डाले कब? जीरो पे। आपने क्योंकि पैसे रीइन्वेस्ट किए ही नहीं, तो तीन के एंड में आपके पास बारह हजार रुपए ही हैं। You have only twelve thousand here. And क्योंकि आपके पास यहां बारह हजार है, मैं कहता हूं इसी को डिस्काउंट करो। इसको डिस्काउंट करने जाएंगे तो मैं एक एडजस्टेड एनपीवी निकलवा रहा हूं, क्योंकि यहां पे हम थोड़ी सी एडजस्टमेंट कर रहे हैं, रीइन्वेस्टमेंट नहीं मान करके। तो हम बारह हजार को डिस्काउंट करेंगे using our required rate of return. Formula वही होगा, F V divided by one plus I to the power N is equal to PV. और ये करने के बाद में ये पीवीआईएफ है, ये करने के बाद रिजल्ट आ रहा है फोर सेवेंटी टू नेगेटिव। भैया क्या कह रहे हो? हाँ जी, जहां आप सोचे थे तीन सौ आठ रुपए का आपको फायदा होगा, उल्टा वहां पे आपको नुकसान हो गया फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी टू रुपीज का। ये डिफरेंशियल सात सौ अस्सी रुपए का है। सोचो सेवन एटी रुपीज का डिफरेंशियल है इन दोनों रिजल्ट्स में। कहां प्रॉफिट आ रहा था, कहां लॉस आ गया रे भाई। भाई ये क्यों हुआ हमारे साथ? ये इसलिए हुआ क्योंकि जिस मेथड को आप यूज कर रहे हो उस मेथड के बारे में आप अच्छे से जानते नहीं हो। अब क्योंकि मैं stock market रिसर्च करता हूं तो इन सारे मेथड्स को जब मैं यूज करता हूं, कोई भी मेथड को अगर मैं यूज करता हूं, इन मेथड्स के अजम्पशन का खास ख्याल रखता हूं। अगर आप इन मेथड्स के अजम्पशन का ख्याल नहीं रखेंगे, आपका कोई भी रिजल्ट जब आएगा ना, वो आपके सोचे से खराब आएगा। क्यों? क्योंकि आपने एक अजम्पशन को तोड़ा, आपने उस अजम्पशन के हिसाब से काम नहीं किया, तो फिर कैसे आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे? बात समझ में आई? इस सवाल के थ्रू मैंने ट्राई किया कि कैसे आपको ये शो करूं कि आपकी गलती की वजह से, आपके कंडक्ट की वजह से, आपके अजम्पशन को एक इग्नोर करने की वजह से कहां तीन सौ आठ रुपए का प्रॉफिट होते होते चार सौ बहत्तर यानी फोर सेवेंटी टू रुपीज का आपको लॉस हो गया। मुझे मालूम है इसी बात पे आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे, क्योंकि ये चीज आपने पढ़ी ही नहीं, ये चीज आपने देखी ही नहीं, आपने मेहनत ही नहीं करी इतनी, कभी समझा ही नहीं, है ना। अब आप समझ गए कि एनपीवी भी दूध का धुला हुआ नहीं है। हम एनपीवी को ऐसे कंधे पे चढ़ा के रखे थे अभी तक कि एनपीवी मेथड, एनपीवी मेथड यही सबसे बेस्ट है। इस मेथड की भी खामी क्या है वो मैंने आपके सामने रख दी। क्लियर? तो यहां पे मैंने लिखा है क्योंकि एनपीवी ये अज्यूम करता है कि री इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड रेट पे होगा जो कि आठ परसेंट है, लेकिन हम तो वो कर नहीं रहे, इसीलिए हमारे रिजल्ट्स रॉन्ग आ रहे हैं और यही इस एनपीवी मेथड की लिमिटेशन भी है। मजा आया, कॉन्सेप्ट्स बिल्ट हो रहे हैं। एनपीवी यहां पे होता है खत्म। एनपीवी खत्म होते ही अब पीआई और आईआरआर में ज्यादा टाइम लगेगा भी नहीं, तो उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे। बट फिलहाल एनपीवी के बारे में बहुत सारी बातें हमने करी एंड इन बहुत सारी बातों में दो क्रिटिकल चीजों के बारे में आपको पता चला। पहला, NPV is equal to zero हो जाए तो भी उसका क्या मतलब होता है, क्यों एक्सेप्ट और रिजेक्ट किताब में लिखा रहता है, ये आपको अब समझ में आ गया, शायद पहले नहीं पता था।
एंड नंबर टू, री इन्वेस्टमेंट्स को लेकर के आपने कभी सोचा ही नहीं था कि एनपीवी में री इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है। ये मैंने आपके लिए थोड़ा आसान किया एंड ये आसान करने से शायद आपका एनपीवी पे आप पकड़ और बेहतर होगा। ठीक है, क्या सर ये इतना CMA Final के लिए जरूरी है पढ़ने, पढ़ना या SFM पेपर के लिए पढ़ना जरूरी है? मैं कहूंगा ऑब्वियसली नॉट, बट अगर आप कॉन्सेप्ट्स के भूखे हैं, सेल्फ स्टडी खास करके कर रहे हैं, भाई आपको सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से समझने पड़ेंगे, क्योंकि इन कॉन्सेप्ट्स को समझने से आपके सवाल अच्छे से बनेंगे। आगे बढ़ते हैं। Next method is profitability index, PI method. PI method जो है ये रिलेटिव प्रॉफिटेबिलिटी कैलकुलेट करता है। ये एनपीवी मेथड से अलग है। एनपीवी मेथड एब्सोल्यूट प्रॉफिटेबिलिटी बताता है, ये रिलेटिव बताता है। भैया ये क्या होता है? अरे क्या कह रहे हैं, एकदम सिंपल चीज है। एनपीवी मेथड क्या होता है ना, आपने बोला बताओ मेरे को एनपीवी कितना मिलेगा, वो बोलता है दस हजार रुपए। बहुत बढ़िया, दस हजार एक एब्सोल्यूट फिगर है। इसको बताते वक्त क्या हमने कैपिटल इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचा? नहीं। क्या हमने आउटफ्लोज के बारे में सोचा? नहीं। हमने तो सिर्फ एनपीवी देखा भैया, एनपीवी पॉजिटिव हमने बोल दिया हाँ। तो एनपीवी किसी और चीज पे डिपेंड नहीं करता, ना ही किसी और चीज को कंसिडर करता। वो बोलता है सिर्फ मैं ही मैं हूं। तो एनपीवी एक एब्सोल्यूट प्रॉफिटेबिलिटी मेजर है। बट वहीं पे हम पीआई की बात करें तो ये एब्सोल्यूट नहीं है, ये रिलेटिव है। इसका मतलब here you will compare your NPV with something else. And ये काम करने के लिए हम इन दो में से कोई एक फॉर्मूला का यूज लेंगे। पहला फॉर्मूला है PV of cash inflows divided by PV of cash outflows, या फिर दूसरा फॉर्मूला है one plus NPV by initial investment, one plus NPV by initial investment. जाहिर सी बात है आप डिसीजन रूल पूछेंगे मेरे से कि भैया इसका डिसीजन रूल क्या होगा, तो हम सबको पता है कि पीआई का डिसीजन रूल होता है greater than equal to one होने से एक्सेप्ट और लेस देन वन होने से रिजेक्ट। भैया यहां जीरो वाला रूल नहीं है क्या? नहीं, जीरो वाला रूल नहीं है, वन वाला रूल है। अगर वन से ज्यादा या वन भी है तो एक्सेप्ट करना चाहिए। अब यहां पे वापस वही बात आती है, अगर आपका एनपीवी जीरो आ जाए तो भी मैंने क्या बोला था, प्रोजेक्ट फिर भी एक्सेप्ट किया जा सकता है अगर आपके पास और कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं है, नो फर्दर अपॉर्चुनिटीज। अगर आपके पास और कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है तो आप यहां पे प्रोजेक्ट को फिर भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। हाँ, फर्दर अपॉर्चुनिटी है तो रिजेक्ट भी कर सकते हैं। बट अगर हम बात करें पीआई मेथड की, तो पीआई में अगर एनपीवी जीरो भी हो गया तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा, फिर भी ये वन प्लस तो रहेगा ही। तो पीआई का वैल्यू वन से नीचे जाने पे ही वो खतरा है, वन होने पे भी आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। भैया फिर से आपने इस पे इतना एम्फेसाइज क्यों किया? क्योंकि मैंने कुछ फैकल्टीज को देखा है जो PI is equal to one पे सरेआम रिजेक्शन बताते हैं। मैं कहता हूं यार रिजेक्शन नहीं हो सकता, आप आइसोलेशन में बात करोगे तब वो एक्सेप्टेंस जरूर हो सकता है, और किताबों के हिसाब से चलेंगे तो एक्सेप्ट और रिजेक्ट दोनों लिखने से हो जाएगा, बट इसको सिर्फ रिजेक्ट करना ये बोल करके कि जितना पैसा लगाया उतना ही तो मिला, तो क्या ही मिला, गलत आपकी सोच, नहीं होता ऐसे कैलकुलेशन। आप पीआई को देखते हो, अगर पीआई वन भी है तो भी उसका मायना ये है कि एनपीवी भले ही आपकी जीरो आ रही है, बट स्टिल आपको जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न था वो तो मिल ही रहा है ना। If you are getting your required rate of return, you are good to go, you can still invest in that particular project. तो वो गलत नहीं लिखा हुआ किताबों में एक्सेप्ट और रिजेक्ट। भैया एनपीवी और पीआई मेथड में कौन सा बेहतर है? वेल, एनपीवी और पीआई मेथड में दोनों मेथड्स के अपने अपने यूसेज हैं, लेकिन एंड में आपको यही पूछना पड़ेगा कि कैपिटल हमारे पास कितना है। अगर आपके पास अनलिमिटेड कैपिटल है, अनलिमिटेड कैपिटल है, तब तो पीआई मेथड की आपको जरूरत ही नहीं है, you can just go away with NPV method. But आमतौर पे हर किसी के पास अनलिमिटेड पैसा तो नहीं होता, हमारे पास होते हैं लिमिटेड पैसा, तो इसीलिए एब्सोल्यूट प्रॉफिटेबिलिटी से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है रिलेटिव प्रॉफिटेबिलिटी, बिकॉज आपके आपके जिंदगी में कोई ना कोई कॉन्स्ट्रेंट है, आपके जिंदगी में कोई ना कोई बॉटलनेक है, पैसे की कमी है, तब आप रिलेटिव प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे ना कि एब्सोल्यूट। एंड उस केस में PI method becomes really really important. इसको आगे के कॉन्सेप्ट लेक्चर्स में कैपिटल रेशनिंग के बारे में बात करते वक्त मैं आपको पीआई मेथड का यूजफुलनेस समझाऊंगा। So obviously PI method introduce किया मैंने आपको, लेकिन पीआई मेथड अभी और खुल करके चर्चा होना है कब, when we will be discussing capital rationing topic. अभी फिलहाल आपको समझ में आया, दो बड़ी बातें आपने यहां से पकड़ी। नंबर वन ये पकड़ा कि पीआई मेथड जो होता है वो एक रिलेटिव प्रॉफिटेबिलिटी इंडिकेटर होता है और लिमिटेड कैपिटल में इसका यूज किया जाता है। नंबर टू आपने ये बात पकड़ी कि PI is equal to one होना भी बुरी बात नहीं है, उस पर भी वो एक्सेप्ट हो सकता है अगर आपके पास अपॉर्चुनिटीज नहीं है, और अगर अपॉर्चुनिटीज है तो आप रिजेक्ट भी कर सकते हो even at value of one. लेकिन खुल करके ये तो नहीं बोल सकते कि रिजेक्ट ही होगा हर बार, नहीं नहीं नहीं, कई बार एक्सेप्ट भी होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न पे। Internal rate of return actual में क्या है, इसके ऊपर तो बहुत ज्यादा चर्चा कर सकते हैं हम, पर बेसिक चर्चा करता हूं मैं। इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न वो डिस्काउंट रेट है जिस डिस्काउंट रेट पे आपका पीवी ऑफ इनफ्लो और पीवी ऑफ आउटफ्लो आपस में बराबर हो जाए, या फिर जहां पे एनपीवी जीरो हो जाए। हम इस रेट को एनपीवी इज इक्वल टू जीरो पे क्यों आइडेंटिफाई करते हैं वो आपको जल्द समझ में आएगा, पर ये दो तरह से समझा जा सकता है। नंबर वन, ये वो डिस्काउंट रेट है जहां पे आपका एनपीवी क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। दूसरा, ये फॉर प्रॉपरली प्राइस्ड एसेट्स, ये आपका मैं कह सकता हूं, अ, एक्चुअल रिटर्न भी है कि आपको एक्चुअल रिटर्न क्या मिला, आपने कितने रुपए डाले और आपको कितने पैसे बाद में मिले। ये सेकंड वाला कंक्लूजन आपको इतना जल्दी नहीं समझ में आएगा, इसके ऊपर कभी और चर्चा करेंगे, बट बेसिक एकदम समझे तो एक ऐसी डिस्काउंट रेट जहां पे एनपीवी क्या हो जाए, जीरो हो जाए, उस रेट को हम कहते हैं आईआरआर, ठीक है।
एनपीवी प्रोफाइल बनाई है आपके लिए। एनपीवी प्रोफाइल बेसिकली एक डायग्राम होता है जिसमें आप एनपीवी और हमारी डिस्काउंट रेट को प्लॉट करते हो। तो यहाँ पे हमारी एनपीवी है इन द वर्टिकल एक्सिस और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे आपको देखने को मिल रहा है आर। क्योंकि रेट ऑफ डिस्काउंट और एनपीवी के बीच में एक नेगेटिव रिलेशनशिप है, इसलिए आपका जो कर्व है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग है। डाउनवर्ड स्लोपिंग के साथ में ये एक तरह से बोल सकते हैं कॉन्वेक्स स्ट्रक्चर भी ले रहा है। कॉन्वेक्स क्यों लेता है? क्योंकि टाइम वैल्यू ऑफ मनी अपना रोल प्ले कर रहा है। क्लियर? और इन दोनों के बीच का जो रिलेशनशिप है वो लीनियर नहीं है, इसलिए ये कॉन्वेक्स है। सो डाउनवर्ड क्यों है? क्योंकि दोनों के बीच में रिलेशनशिप क्या है? इनवर्स, एनपीवी के बीच में और डिस्काउंट रेट के बीच में। कॉन्वेक्स क्यों है? क्योंकि ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी के हिसाब से चल रहा है और लीनियर या सिंपल इंटरेस्ट के हिसाब से नहीं चल रहा। थर्ड पॉइंट, ये जीरो के नीचे जा सकता है क्या? क्योंकि ये जो लेवल है ना ये जीरो है, दिस लेवल इज जीरो। तो क्या ये जीरो के नीचे जा सकता है? ऑब्वियसली जा सकता है। किसी भी प्रोजेक्ट का एनपीवी नेगेटिव हो सकता है। तो यहाँ पे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे एनपीवी पॉजिटिव है और ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे एनपीवी नेगेटिव है और ये बीच वाला जो हिस्सा है यहाँ पे एनपीवी जीरो है। अगर बीच वाले हिस्से पे एनपीवी जीरो है तो जाहिर सी बात है यहाँ जो भी डिस्काउंट रेट है उसे हम कहेंगे internal rate of return. So this is known as IRR. This is that discount rate where NPV is equal to zero. तो भैया इसका फायदा क्या है? इसका फायदा बहुत सिंपल है। अगर आप इस प्रोजेक्ट को करने जाएँगे तो जाहिर सी बात है there would be a discount rate, discount rate या फिर आपकी required rate of return, correct. आपको उसको कंपेयर करना है अगेंस्ट योर आईआरआर। अगर आपका आईआरआर आपके डिस्काउंट रेट से ज्यादा है तो आप एक्सेप्ट करते जाना प्रोजेक्ट को, क्योंकि एनपीवी पॉजिटिव आएगा, और अगर कम है तो रिजेक्ट करना। कैसे, मैं समझाता हूं। मान लो आईआरआर 20% है, कितना परसेंट है? 20%। आईआरआर इज 20% और आपकी रिक्वायरमेंट 15% ही है, यानी आपको इस प्रोजेक्ट से 15% मिल जाए तो भी आप बहुत खुश हो जाएँगे। तो आपकी जो बोल सकता हूं कि आपकी जो रिक्वायरमेंट है, जिसे मैं के से रिप्रेजेंट करूंगा, आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो 15% है, जबकि आईआरआर आपको मिल रहा है 20% का, तो आपको कौन रोकता है इस प्रोजेक्ट को करने से? आप एक्सेप्ट कीजिए इसको, because you will achieve a positive NPV here. आपका एनपीवी पॉजिटिव आने वाला है। बट व्हाट इफ भैया हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल या फिर जो हमारा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, what if that is 25%? मैं अपने को 25% चाहिए, अपने को 15 नहीं चाहिए।
तो भाई इस प्रोजेक्ट को मत करना, क्योंकि इस प्रोजेक्ट पे एक्चुअल कमाई जो आपको आ रही है वो 20% की आ रही है, आपकी रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न आपके आईआरआर से ज्यादा है। सो कहना गलत नहीं होगा, K is greater than R. If K is greater than R, we will reject the model, we will reject the project because we will fall under this category. तो हमारा एनपीवी उल्टा नीचे की तरफ कहीं मिलेगा and NPV will be negative. तो एनपीवी पॉजिटिव कब होगा, फिर से समझना, NPV will be positive when your required rate of return is less than IRR. और वहीं पे आपका एनपीवी नेगेटिव कब होगा, it will be negative when your required rate of return is greater than your actual rate of return, यानी कि आईआरआर। तो ये इसका इन्फरेंस, इसको समझने का कि ये क्या होता है, कैसे वर्क करता है, इसे हम कहते हैं इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। दो बातें हमने सीखी, वापस दोहरा रहा हूं। पहला, ये वो डिस्काउंट रेट है जहां पे एनपीवी क्या हो जाएगा, जीरो। नंबर टू, इस पॉइंट पे आपको पता चल जाता है कि आपको प्रोजेक्ट कहां एक्सेप्ट करना और कहां रिजेक्ट करना है। इसके लेफ्ट साइड में आप प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करोगे और राइट साइड में रिजेक्ट करोगे। बेसिकली अगर आपका जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो आईआरआर से कम है तो आपको ये प्रोजेक्ट ज्यादा दे रहा है, आपको चाहिए कम, एक्सेप्ट कर दो। वहीं पे अगर आपको चाहिए ज्यादा और ये प्रोजेक्ट दे रहा है कम, तो मत एक्सेप्ट करो, रिजेक्ट करो, क्योंकि वहां पे एनपीवी क्या आने वाला है, नेगेटिव आने वाला है। जाहिर सी बात है, सुन करके तो यही लग रहा है, अच्छा ये मैंने डिसीजन रूल भी लिखा हुआ है, so don't worry about it. सुन करके तो यही लग रहा है कि एनपीवी और आईआरआर सिमिलर रिजल्ट्स हमको देते हैं तो दोनों अच्छे अच्छे दोस्त हैं। नहीं, दोनों अच्छे दोस्त नहीं है। अगले कॉन्सेप्ट वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एनपीवी और आईआरआर के बीच में लड़ाई कैसे हो जाती है और दोनों की लड़ाई को सुलझाया कैसे जाए। यानी एनपीवी आपको बोलेगा प्रोजेक्ट ए को एक्सेप्ट करो, आईआरआर बोलेगा बी को करो, तो आप फंस जाओगे बीच में। तो उससे कैसे बचे, क्यों बचे, क्या रीजंस हैं, उन सब चीजों को हम डिस्कस करेंगे in the next video. But उससे पहले ये भी जान लो कि आईआरआर मेथड भी दूध का धुला नहीं है, इसमें भी बहुत सारी लिमिटेशंस हैं। मैंने एनपीवी मेथड के लिए जैसे लिमिटेशन बताया था कि वो अज्यूम करता है कि reinvestment is happening at required rate of return. भाई आईआरआर तो चार अजम्पशन ले रहा है, उन चार अजम्पशन में या लिमिटेशंस हैं इसकी, multiple IRR is a limitation, unconventional cash flow is a limitation, scale ignorance is a, uh, limitation, और री इन्वेस्टमेंट अजम्पशन का इसका भी एक लिमिटेशन है, जैसे एनपीवी का लिमिटेशन है इसका भी है बेचारे का। तो उन सबको भी हम डिस्कस करेंगे, but not in this video. भैया कौन से वीडियो, एनपीवी वर्सेस आईआरआर वाले कॉन्सेप्ट वीडियो में। सो नेक्स्ट वीडियो जो आपके लिए आएगा वो होगा एनपीवी वर्सेस आईआरआर, और उधर इन सबको और खुल करके समझेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि एनपीवी और आईआरआर में कौन सा मेथड बेहतर है और क्यों है।
So that was end, that was the end for this concept class and I hope ये कॉन्सेप्ट क्लास आपको बड़ी अमेजिंग लगी। इस कॉन्सेप्ट क्लास को जिसने भी लास्ट तक देखा है वो बहुत कुछ सीख के जा रहा है। एंड पर्सनली मुझे लगता है कि इस तरह की क्लासेस अगर मुझे मिलती अपने टाइम पे प्रिपेयर करने को, तो इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि मैंने उस सब्जेक्ट के लिए क्लास ली या नहीं ली, मुझे फायदा बड़ा होता। तो ऐसे में आपने क्लास ली तो ठीक, नहीं ली तो ठीक, मुझसे ली तो ठीक, नहीं ली तो ठीक, लेकिन इन कॉन्सेप्ट वीडियोस को अच्छे से देखिए, ये आपके कॉन्सेप्ट्स को बहुत स्ट्रांग बनाएगा and you might just do better in finance only because of these videos. चलो, with that being said, I am taking your, uh, excuse for the time being. मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please and please पढ़ाई करते रहिए। बाय।